गुड मॉर्निंग साथियों, Saraswati Career Point में आप सभी का स्वागत है। डेली Current Affairs हमारा डेली सीरीज। I hope कि आप लोगों को अच्छा लग रहा होगा, आप अपनी तैयारी को बेहतर बना रहे होंगे और आपके तैयारी में सहायक सिद्ध हो रहा होगा। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं आज का Current Affairs। उससे पहले चैनल को लाइक करें, शेयर करें और अपने दोस्तों को भी रिकमेंड करें और अपने फेसबुक के माध्यम से या व्हाट्सएप के माध्यम से वीडियो को शेयर जरूर करें। चलिए शुरू करते हैं आज का Current Affairs। 26 जनवरी 2021 को गणतंत्र दिवस का कौन सा संस्करण मनाया गया है? तो ये बहत्तरवां संस्करण। 26 जनवरी 2021 को गणतंत्र दिवस की बहत्तरवीं वर्षगांठ मनाई गई। 26 जनवरी 2021 को गणतंत्र दिवस पर मुख्य अतिथि कोई नहीं होगा, कोई नहीं था और ऐसा पहले तीन बार हो चुका है, उन्नीस सौ बावन, उन्नीस सौ तिरपन और उन्नीस सौ छियासठ में। भारत के संविधान में गणतंत्र, गणतंत्रात्मक व्यवस्था फ्रांस देश से ली गई है। ठीक है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि भारत में जो गणतंत्रात्मक व्यवस्था है कहाँ से ली गई है, तो ये फ्रांस से। ठीक, भारत का गणतंत्र 26 जनवरी 1950 को लागू हुआ, यानी जो भारत देश है यहाँ पर गणतंत्रता दिवस या गणतंत्र जो विधान है ये 26 जनवरी 1950 को लागू हुआ था। ठीक, भारतीय संविधान सभा द्वारा संविधान को 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को अपनाया था और 26 जनवरी 1950 को ल-, 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को अपनाया था और 26 जनवरी 1950 को लागू किया था। गणतंत्र दिवस पर भारत का ध्वजारोहण भारत के राष्ट्रपति करते हैं। ठीक है, 15 अगस्त में प्रधानमंत्री और गणतंत्र दिवस में राष्ट्रपति ध्वजारोहण करते हैं। किसने सतह से हवा में मार करने वाली Akash NG new generation missile का सफल परीक्षण किया? तो ये डीआरडीओ ने। रक्षा अनुसंधान व विकास संगठन यानी डीआरडीओ ने सतह से हवा में मार करने वाली Akash NG new generation missile का ओडिशा के चांदीपुर रेंज से सफलतापूर्वक परीक्षण किया है। यह मिसाइल हवाई खतरों को रोक सकती है। इस मिसाइल को भारतीय वायुसेना आईएएफ रक्षा प्रणाली को बढ़ावा देने के लिए लॉन्च किया गया है। DRDO defence research and development organisation, Hindi में रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन, उन्नीस सौ अट्ठावन में स्थापना हुआ था। मुख्यालय नई दिल्ली में है। अध्यक्ष हैं G Satish Reddy. Electronic electoral photo पहचान पत्र ई एपिक को किसने लॉन्च किया है? तो ये भारतीय निर्वाचन आयोग ने। ठीक है, चुनाव आयोग यानी इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने राष्ट्रीय मतदाता दिवस के अवसर पर 25 जनवरी को औपचारिक रूप से e EPIC electronic electoral photo identity card launch किया है। ई एपिक एक ये इलेक्ट्रॉल फोटो आइडेंटिटी कार्ड का पीडीएफ संस्करण होगा। इसमें संपादन नहीं किया जा सकेगा और इसमें तस्वीर और सीरियल नंबर पासपोर्ट, माफ़ कीजिए, तस्वीर और सीरियल नंबर, पार्ट नंबर आदि के साथ सुरक्षित क्यूआर कोड होगा। इसे मोबाइल या कंप्यूटर पर डाउनलोड किया जा सकेगा और डिजिटल स्वरूप में रखा जा सकेगा। पहले मुख्य चुनाव आयुक्त का नाम सुकुमार सेन है, यानी भारत के जो पहले मुख्य चुनाव आयुक्त थे उनका नाम सुकुमार सेन है और मौजूदा यानी वर्तमान में सुनील अरोड़ा मुख्य चुनाव आयुक्त हैं। भारतीय संविधान का भाग पंद्रह चुनावों से संबंधित है, जिसमें चुनावों के संचालन के लिए एक आयोग की स्थापना करने की बात कही गई है। चुनाव आयोग की स्थापना 25 जनवरी 1950 को संविधान के अनुसार की गई। संविधान के अनुच्छेद 200 माफ़ कीजिए 324 संविधान के अनुच्छेद 324 से तीन सौ उनतीस तक चुनाव आयोग और सदस्यों की शक्ति, कार्य, कार्यकाल, पात्रता आदि के संबंधित जानकारी दी गई है। निर्वाचन आयोग, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया 25 जनवरी 1950 को स्थापना हुआ था। 25 जनवरी को ही राष्ट्रीय मतदाता दिवस मनाया जाता है। मुख्यालय नई दिल्ली में भारत के मुख्य निर्वाचन आयुक्त सुनील अरोड़ा हैं और अन्य चुनाव आयुक्त देखें तो अशोक लवासा और सुशील चंद्र हैं। पर्यटकों के लिए विश्व का सबसे बड़ा सफेद मगरमच्छ पार्क किस राज्य में खोला गया है? तो ये उड़ीसा में खोला गया। उड़ीसा के भितरकनिका नेशनल पार्क में मगरमच्छ मच्छों की वार्षिक जनगणना के बाद पर्यटकों के लिए विश्व का सबसे बड़ा सफेद मगरमच्छ पार्क खोल दिया गया है। उड़ीसा के केंद्रापाड़ा जिले में स्थित भितरकनिका राष्ट्रीय उद्यान विश्व का सबसे बड़ा मगरमच्छ सफेद मगर, मगरमच्छ पार्क है, ठीक है। यह सफेद मगरमच्छ काफी अधिक संख्या में है यहाँ पे, ठीक है, बहुत अधिक मात्रा में पाए जाते हैं। उड़ीसा एक अप्रैल 1936 को स्थापना हुआ था। राजधानी भुवनेश्वर, मुख्यमंत्री हैं नवीन पटनायक, बीजू जनता दल पार्टी से, और गवर्नर है गणेशी लाल। मुख्य न्यायाधीश हैं एस मुरलीधर। लोकसभा 21, राज्यसभा 10, विधानसभा की एक सीटें हैं। राजकीय पशु सांबर, राजकीय पक्षी इंडियन रोलर, राजकीय वृक्ष हैं अशोक। चार पड़ोसी राज्य पश्चिम बंगाल, झारखंड, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, ठीक है। उड़ीसा में स्थित चिल्का झील भारत की सबसे बड़ी खाड़े पानी की झील है और इसे लेगुन भी कहते हैं, ठीक है। भारत का सबसे लंबा बाँध हीराकुंड बाँध ये उड़ीसा में स्थित है और महानदी पर स्थित है। अब्दुल कलाम द्वीप, इसे व्हीलर द्वीप के नाम से जाना जाता है, यह उड़ीसा के तट पर स्थित है। बहत्तरवें गणतंत्र दिवस में भारतीय सेना की तरफ शामिल होने वाली एकमात्र महिला अधिकारी कौन बनी? तो ये प्रीति चौधरी। देश के बहत्तरवें गणतंत्र दिवस की परेड में राजपथ पर captain Preeti Chaudhary upgraded Silka Silka anti aircraft हथियार सिस्टम की कमान संभाली। परेड में सिल्का एंटी एयरक्राफ्ट हथियार सिस्टम को पहली बार शामिल किया गया। चंडीगढ़ की आर्मी एयर डिफेंस की कैप्टन प्रीति चौधरी इस वर्ष गणतंत्र दिवस परेड में नेतृत्व करने वाली एकमात्र महिला सेना अधिकारी है। ये इंपॉर्टेंट लाइन है, पढ़ लेना इसे और याद रखना है, ठीक है। सिल्का एंटी एयरक्राफ्ट हथियार सिस्टम के साथ प्रीति चौधरी, ठीक।
भारतीय थल सेना, इंडियन आर्मी एक अप्रैल अठारह में स्थापना हुआ था, नई दिल्ली में इसका मुख्यालय है। जनरल मनोज मुकुंद नरवाने थल सेना के अध्यक्ष हैं। 2021 में पद्म पुरस्कारों से कितने लोगों को सम्मानित किया गया? तो टोटल 119 लोगों को, ठीक है। केंद्रीय गृह मंत्रालय पद्म अवार्ड की घोषणा कर दी है। तो जापान के पूर्व पीएम शिंजो अबे समेत सात लोगों को पद्म विभूषण से नवाजा गया है, ठीक है। वहीं दस लोगों को पद्म भूषण और 102 लोगों को पद्मश्री से सम्मानित किया गया है। कुल 119 लोगों को 2021 में पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया है, ठीक है। पद्म विभूषण पद्म भूषण विभूषण ये सात लोगों को दिया है, वो सात लोग हैं। शिंजो अबे ये पब्लिक अफेयर्स जापान से हैं। एस पी बाला सुब्रमण्यम ये मरणोपरांत दिया गया है, ये कला के क्षेत्र में तमिलनाडु से हैं। डॉक्टर बेले मोनप्पा हेगड़े ये मेडिसिन के क्षेत्र में कर्नाटक से हैं। नरेंद्र सिंह कपानी ये मरणोपरांत दिया है, साइंस एंड इंजीनियरिंग के क्षेत्र में ये अमेरिका के हैं, यूएसए, ठीक है। मौलाना वहीदुद्दीन खान, मौलाना वहीदुद्दीन खान ये दिल्ली के हैं। और बीबी लाल पुरातत्व अधिकारी हैं, दिल्ली के हैं। सुदर्शन साहू कला के क्षेत्र में ये उड़ीसा से हैं, ठीक है। ये सात लोगों को पद्म विभूषण दिया है। अब देखिए पद्मश्री पद्म भूषण तो ये दस लोगों को दिया है पद्म भूषण। इसमें है ये कृष्णन नायर शांता कुमारी कला के क्षेत्र में केरल से हैं। तरुण गोगोई मरणोपरांत पब्लिक अफेयर्स असम से हैं ये। और चंद्रशेखर कंबरा ये साहित्य एवं शिक्षा क्षेत्र Karnataka. Sumitra Mahajan public affairs Madhya Pradesh. Nripendra Mishra civil service Uttar Pradesh. Ramvilas Paswan मरणोपरांत पब्लिक अफेयर्स बिहार और केशु भाई पटेल मरणोपरांत पब्लिक अफेयर्स गुजरात। कल्बे सादिक ये मरणोपरांत आध्यात्मिकतावाद में उत्तर प्रदेश। रजनीकांत देवीदास उद्योग के क्षेत्र में महाराष्ट्र और तरलोचन सिंह पब्लिक अफेयर्स हरियाणा, ठीक है। जो पब्लिक अफेयर्स मतलब ये जो नेता राजनेता लोग होते हैं सामाजिक क्षेत्र। अक्षय कुमार ने गणतंत्र दिवस के दिन फौजी को लॉन्च किया है। ये फौजी एक तरह का क्या है, डॉट डॉट दिया है, तो यह है मोबाइल गेम, ठीक है। अभिनेता अक्षय कुमार ने फैंस को खास तोहफा देते हुए इस दिन की बधाई दी है। दरअसल भारत में बहुचर्चित और मेड इन इंडिया गेम फौजी को लॉन्च कर दिया है। राष्ट्रीय पर्यटन दिवस कब मनाया जाता है? तो ये 25 जनवरी को, ठीक है। भारत सरकार ने देश की अर्थव्यवस्था के लिए पर्यटन के महत्व के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए 25 जनवरी को राष्ट्रीय पर्यटन दिवस के रूप में मनाने की घोषणा की है। यह दिन पर्यटन और इससे सामाजिक, राजनीतिक, वित्तीय और सांस्कृतिक मूल्यों के महत्व पर वैश्विक समुदाय के बीच जागरूकता पैदा करने की के लिए मनाया जाता है।
किस राज्य की सरकार ने एक पौधा सुपोषित बेटी के नाम योजना को शुरू किया है? तो राजस्थान सरकार ने। बेटियों के जन्म को एक उत्सव के रूप में मनाने तथा गर्भवती महिलाओं तथा बच्चों को पोषण के बारे में जागरूक करने के लिए राजस्थान के सिरोही जिले में एक पौधा सुपोषित बेटी के नाम योजना शुरू की गई है। राजस्थान राजधानी जयपुर, मुख्यमंत्री अशोक गहलोत कांग्रेस पार्टी से, गवर्नर है कलराज मिश्र, मुख्य न्यायाधीश हैं इंद्रजीत मोहंती और पांच पड़ोसी राज्य हैं मध्य प्रदेश, गुजरात, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, पंजाब। लोकसभा 25, राज्यसभा 10 और विधानसभा के 200 सीटें हैं। भारत का सबसे बड़ा रेगिस्तान थार रेगिस्तान, ये राजस्थान में स्थित है। कर्क रेखा भारत के राजस्थान राज्य से होकर गुजरती है और कुल आठ राज्यों से होकर गुजरती है भारत में। वो आठ राज्य हैं गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम। किस स्पेस एजेंसी ने एक ही रॉकेट पर 143 उपग्रह लॉन्च करके विश्व रिकॉर्ड बनाया है? तो ये स्पेस एक्स ने। एलन मस्क की अंतरिक्ष एजेंसी स्पेस एक्स ने एक ही रॉकेट से 143 उपग्रह प्रक्षेपित प्रक्षेपित कर नया रिकॉर्ड या नया विश्व रिकॉर्ड बनाया है। स्पेस एक्स ने फरवरी 2017 में एक ही रॉकेट से 104 उपग्रह प्रक्षेपण, प्रक्षेपित करने के भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन यानी इसरो के रिकॉर्ड को पीछे छोड़ दिया गया। ठीक है, स्पेस एक्स अमेरिका की एक निजी यानी प्राइवेट कंपनी है, अंतरिक्ष कंपनी। 6 मई 2002 को स्थापना हुआ था। कैलिफोर्निया यूएसए में मुख्यालय है। गविनी साटवेल इसके अध्यक्ष हैं और संस्थापक एंड सीईओ एलन मस्क हैं। कुछ अन्य देशों की अंतरिक्ष एजेंसी के बारे में देखें तो सी एन एस ए चीन की स्पेस एजेंसी, जाक्सा जापान की स्पेस एजेंसी, नासा अमेरिका की स्पेस एजेंसी, स्पेस एक्स अमेरिका की प्राइवेट स्पेस एजेंसी, कारी दक्षिण कोरिया की स्पेस एजेंसी, इसरो भारत की स्पेस एजेंसी, रॉसकॉस्मोस रूस की स्पेस एजेंसी है। विश्व के सबसे बड़े चालू खाता अधिशेष के लिए जर्मनी को पीछे छोड़कर कौन सा देश शीर्ष पर रहा? तो ये चीन। म्यूनिख स्थित इफो, इफो इंस्टीट्यूट के एक सर्वेक्षण के अनुसार वर्ष 2020 में दुनिया के सबसे बड़ा चालू खाता अधिशेष वाला देश बनने के लिए चीन ने जर्मनी को पीछे छोड़ दिया है। चीन का चालू खाता अधिशेष 2020 में 310 बिलियन के दुगना से अधिक हो गया है, जबकि जर्मनी का चालू खाता अधिशेष 2020 में लगातार पांचवें वर्ष के लिए दो सौ इकसठ बिलियन हो गया है। चीन एशिया महाद्वीप में स्थित है, राजधानी बीजिंग, करेंसी है रेनमिनबी या युआन, राष्ट्रपति है शी जिनपिंग। चीन और भारत के बीच इंटरनेशनल बॉर्डर लाइन का नाम है मैकमोहन रेखा और चीन की सबसे लंबी नदी और एशिया की सबसे लंबी नदी एक ही है, यांगत्से नदी, और यह तिरसठ सौ किलोमीटर लंबी है। अंतर्राष्ट्रीय सीमा शुल्क दिवस यानी इंटरनेशनल कस्टम्स डे कब मनाया जाता है? तो ये 26 जनवरी को। 26 जनवरी 2021 को विश्व भर में अंतर्राष्ट्रीय सीमा शुल्क दिवस के रूप में मनाया गया है। इसी दिवस का आयोजन, इस दिवस का आयोजन 26 जनवरी उन्नीस सौ तिरपन को अंतर्राष्ट्रीय सीमा शुल्क संगठन यानी डब्ल्यू सी ओ के गठन की स्मृति में किया जाता है। तो साथियों, आज का Current Affairs यहाँ पे समाप्त होता है। जाते जाते एक खबर, 23 जनवरी को अब पराक्रम दिवस के रूप में मनाया जाएगा। तेईस जनवरी को सुभाष चंद्र बोस की 125वीं जयंती पर देश भर में पराक्रम दिवस मनाने की घोषणा की गई है, ठीक है। नेताजी सुभाष चंद्र बोस का जन्म आपका तेईस जनवरी अठारह सौ सत्तानवे में कटक, उड़ीसा में हुआ था, ठीक है। 1921 में इन्हें भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में शामिल हुए थे और 1927 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के राष्ट्रीय महासचिव बने। उन्नीस सौ अड़तीस उनचालीस में ये राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष बने और हरिपुरा अधिवेशन की अध्यक्षता की और उन्नीस सौ उनचालीस में इन्होंने ऑल इंडिया फॉरवर्ड ब्लॉक संगठन बनाया था और उन्नीस सौ तैंतालीस में जापान के लिए प्रस्थान किए और इंडियन नेशनल आर्मी यानी आज़ाद हिंद फौज का पुनर्जीवित, फौज को पुनर्जीवित किया इन्होंने, ठीक है। इनकी पुस्तक है the Indian struggle, an Indian pilgrim या अपूर्ण आत्मकथा है एन इंडियन पिलग्रिम, ठीक है। और संपादन यानी इन्होंने स्वराज अखबार का संपादन किया था और इन्होंने दो नारा, जो नारा दिया था तो वह है जय हिंद, दिल्ली चलो और तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा। So good luck, have a nice day. आपका दिन शुभ हो। पढ़ते रहिए, मेहनत करते रहिए, सफलता जरूर मिलेगी।